चलिए बनाते हैं कम तेल, कम मेहनत और कम मसाले में झटपट बनने वाली टेस्टी और Healthy lauki की ऐसी रेसिपी। तो lauki को अच्छे से वॉश करके बड़े-बड़े आप पीसेस कट कर लें। ऐसा करने से ये रेसिपी बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो यहाँ रेसिपी बनाने के लिए मैंने सरसों का तेल यूज़ किया है। Friends, आप भी इस सब्ज़ी के लिए सरसों का ही तेल यूज़ करें। सरसों हमारी बॉडी के लिए बहुत ही हेल्दी होती है। तो आधा चम्मच आप इसमें गरम तेल में आप डालें ज़ीरा, साथ में एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कट करके डालें। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें हरी मिर्च ऐड कर लें। उसके बाद जो हमने पीसेस कट किए थे lauki के, उसे भी डालकर अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। Friends, lauki वैसे तो बहुत ही ऑर्डिनरी सब्ज़ी मानी जाती है और इसे बहुत से लोग अवॉइड भी करते हैं, लेकिन lauki खाना अगर आप इस तरह से बनाएंगे तो यकीनन आप इस तरीके से बनाने पर बार-बार खाएंगे और अपने मेहमानों के लिए भी बनाना ज़रूर पसंद करेंगे। यहाँ मैंने एक मीडियम साइज़ का आलू भी कट करके डाला है, आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है। तो अच्छे से दो से तीन मिनट के लिए आलू और lauki को अच्छे से इस तरह से आप फ्राई कर लें। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, साथ में इसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर और गोल मिर्च जीरे का पाउडर आधा चम्मच और एक बारीक मीडियम साइज़ का कटा हुआ टमाटर। तो इन सारी चीज़ों को Friends अच्छे से आप मिक्स कर लें। यहाँ हमें पानी बिल्कुल ऐड नहीं करना है क्योंकि टमाटर भी पानी छोड़ता है और lauki भी रिलीज़ करती है थोड़ा वाटर। तो बस दो सीटी आप इसकी दिलवाएं और ये सब्ज़ी बनके बहुत ही झटपट से रेडी हो जाती है। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी भी है, झटपट बनने वाली है, बहुत ही कम मसाले कम इंग्रेडिएंट के साथ बनने वाली ये रेसिपी है। डिफरेंट टेस्ट के साथ है, आप देख सकते हैं। धनिया पत्ती से आप इसे गार्निश करें। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है Friends तो याद से लाइक शेयर ज़रूर करें, अपने खूब सारे Friends के साथ इसे शेयर करें और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो इस तरह आप lauki की sabzi बनाएं तो स्वाद आप इसका कभी नहीं भूल पाएंगे और इस सब्ज़ी को आप बार-बार बनाना पसंद करेंगे और बच्चे तो इसे मांग मांग कर खाएंगे और आप इसे रोज़ बनाना चाहेंगे। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बिल्कुल ही डिफरेंट तरीके की रेसिपी है, बिना अदरक लहसुन से बनी, बिल्कुल ही मिनिमम इंग्रेडिएंट के साथ ये हेल्दी और टेस्टी सी lauki कि जो lauki नहीं भी खाता होगा वो भी खाने लगेगा और उसकी ये फेवरेट हो जाएगी। तो बनाएं, अपनों को खिलाएं और इंजॉय करें ये हेल्दी सी lauki की रेसिपी।